नमस्कार दोस्तों, PatarTech के इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करते हैं। आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कि अगर आप jharkhand के एक नागरिक हैं और अगर आप यहां पे किसी भी ज़िले के ज़मीन खरीद के रखे हैं और अगर उसको ऑनलाइन म्यूटेशन कर चुके हैं या कोई भी ज़मीन जो उन्नीस सौ चौंसठ का हो या नया आप अगर ख़रीद बिक्री किए हुए हो, अगर उस पर अगर ऑनलाइन अगर आपको खजना कटाना है, मतलब लैंड का जो रेंट होता है जो गवर्नमेंट को पे किया जाता है, जिसको हम लोग खजना बोलते हैं, अगर उसको ऑनलाइन कटाना है तो कैसे कटाएंगे, इस वीडियो में आज हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाले हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो चलिए बिना देरी करके वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चलिए सबसे पहले आप अपना गूगल क्रोम खोल लीजिए। गूगल क्रोम खोलने के बाद यहाँ पे आप टाइप कीजिएगा झारभूमि, jharkhand से रिलेटेड है इसलिए झारभूमि आपको टाइप कीजिएगा। जैसे झारभूमि टाइप कीजिएगा, देखिए सबसे पहला लिंक आपको मिलेगा जहाँ पे लिखा रहेगा झारभूमि slash jharkhand dot G O V dot in. हमेशा याद रखिएगा dot G O V dot in जरूर देख के आप उस पर क्लिक कीजिएगा। इस तरह से आपको उस डैशबोर्ड नज़र आ जाएगा, आपको बहुत सारा ऑप्शन मिलेगा। यहाँ देखिए लिखा होगा Online lagan और व्यू, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे Online lagan या व्यू पर आप क्लिक कीजिएगा तो आपको एक अलग डैशबोर्ड में लेके चला जाएगा। तो थोड़ा सा वेट करते हैं। देखिए इस तरह का आपको डैशबोर्ड नज़र आ गया। यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन रहेगा, कहीं भी जा क्लिक कीजिएगा तो आपको आपका बकाया देखने को मिल जाएगा, आपका पिछला जो रिकॉर्ड है वो देखने को मिल जाएगा, आपका ज़मीन से रिलेटेड देखने को मिल जाएगा। फिलहाल हम यहाँ पे बकाया देखे पर क्लिक करते हैं। उसके बाद इस तरह का ऑप्शन मिलेगा जहाँ पे आपको अलग-अलग ऑप्शन मिल रहा है। जैसे सबसे पहले आपका ज़िला का नाम आपको चुनना होगा, उसके बाद अंचल मतलब ब्लॉक का नाम आपको चुनना होगा। तो चलिए मैं यहाँ पे ज़िला का नाम चुन लेता हूँ, उसके बाद एक ब्लॉक का नाम चुन लेता हूँ, उसके बाद यहाँ पे हल्का हल्का यहाँ पे बहुत सारा आपको मिलेगा। ये आपको पता करना होगा कि कौन सा हल्का में आपका ज़मीन जो है ख़रीद करके रखे हुए हैं, तो वो आपको मैं बताऊँगा कि आप उसमें आपका जो लैंड का म्यूटेशन करके रखे हुए हैं वहाँ पर आपको ये नज़र आ जाएगा। या आप पुराना आप स्लिप देखिएगा तो पुराना स्लिप में भी ये आपको नज़र आ जाएगा। और अगर ये भी नहीं पता है तो आप इस हल्का का नाम पर बारी बारी पर क्लिक कीजिए और बारी बारी क्लिक करके आप यहाँ पे अपना मौजा का नाम सर्च करिए। तो ये देखिए मैं सजेस्ट नहीं करूँगा, तो मैं बारी बारी पर क्लिक करता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे नेक्स्ट हल्का ले लिया और नेक्स्ट हल्का लेने के बाद जैसे मैं यहाँ पे कोई भी एक मौजा का नाम को सेलेक्ट कर लेता हूँ। मौजा का नाम सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको पांच ऑप्शन मिल जाएगा। पांचों ऑप्शन में से जो ऑप्शन आपको सही लगे आप उस पर क्लिक कीजिएगा। तो फिलहाल मैं खाता नंबर से, मतलब यहाँ पे जो मेरा ज़मीन खाता नंबर है, जो मेरा नंबर है, उस नंबर से मैं यहाँ पे सर्च करूँगा। तो मैं खाता नंबर टाइप करने के बाद यहाँ पे कैप्चा कोड दिया हुआ है, कैप्चा कोड पर टाइप करके क्लिक कीजिएगा और इस तरह का बार बार आपको एरर दिखेगा। देखिएगा फ्रेंड, इस तरह का बार बार अगर आपको एरर दिखता है ना तो आप पैनिक ना हो, आप बार बार ट्राई करते रहिए, क्योंकि ये गवर्नमेंट साइट है, jharkhand का गवर्नमेंट और jharkhand का IT sector बहुत ही स्लो है और जिसके कारण ये थोड़ा सा प्रॉब्लम होते रहता है। आए दिन कभी जा आपको राशन से रिलेटेड साइट में प्रॉब्लम देखने को मिल जाएगा, कभी इससे रिलेटेड साइट में प्रॉब्लम देखने को मिल जाएगा। तो ये झारखंड को सुधरने में बहुत टाइम लगेगा, क्योंकि यहाँ पे अभी जो सरकार है ये सब में उतना ज़्यादा ध्यान नहीं देती है। तो फ़िलहाल वो अपने ही पॉकेट गर्म करने में लगी हुई है। चलिए फ़िलहाल देखते हैं आगे। तो फिर उसी तरह का आप यहाँ पे हल्का सर्च मारिएगा, देखिए यहाँ पे ये ऑप्शन आपको सारा आपका नज़र आ गया। देखिए जैसे मैं सेम टू सेम ज़िला का नाम, उसके बाद फिर हल्का का नाम टाइप करने के बाद जो भी ऑप्शन है आपको जैसे क्लिक कीजिएगा बारी बारी आपको यहाँ पे दिख जाएगा। तो बहुत सारा यहाँ पे लोगों का नाम शो कर रहा है, तो आपको पता होना चाहिए कि आपका क्या नाम है, किस रैत का नाम, मतलब आप किन के नाम पे ज़मीन खरीदे हुए हैं, तो उसका नाम आपको यहाँ पे शो करेगा। अगर उनका नाम यहाँ शो कर रहा है तो उसके बगल में देखिए लिखा हुआ है देखे बोल के, तो चलिए मैं यहाँ पे देख लेता हूँ वो नाम यहाँ पे है कि नहीं, और ये नाम तो मुझे यहाँ शो नहीं कर रहा है, तो मैं दूसरा हल्का पे एक बार ट्राई करता हूँ। मुझे यहाँ पे नाम शो नहीं कर रहा है, तो मैं यहाँ पे अपना नाम को चेंज कर लेता हूँ और चेंज करके दूसरा एरिया पर देख लेता हूँ। एक बार मैं दूसरा जो मौजा है उस पर एक बार क्लिक करके देख लेता हूँ। चलिए उसके बाद यहाँ पे मैं देख लेता हूँ किसी और मौजा पर क्लिक करके, तो मैं यहाँ पे किसी और मौजा पर क्लिक करके एक बार देख लेता हूँ। तो मैं मौजा यहाँ पे चेंज कर देता हूँ और उसके बाद फिर से मैं खाता नंबर वही रखूँगा और उसके बाद मैं मौजा यहाँ पे सॉरी मैं यहाँ पे अपना कैप्चा कोड डाल लेता हूँ। तो देखिए मैं कैप्चा कोड यहाँ डाल लिया हूँ। डालने के बाद फिर मैं देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, देखिए पर क्लिक करता हूँ। जैसे यहाँ देखिए मैं क्लिक करूँगा तो मुझे शायद इस बार मिल जाए। आ, तो चलिए मैं चेक कर लेता हूँ और ये रहा मेरा वो नाम जो मुझे चाहिए। तो मैं वो नाम के साथ मिल गया और मेरे पास यहाँ पे उसका सारा रिकॉर्ड आ गया। तो यहाँ पे बगल में देखिए लिखा हुआ है देखे बोल के, आप देखे पर क्लिक कीजिएगा। जैसे देखे में क्लिक कीजिएगा तो सारा का सारा रिकॉर्ड वो आपका सब कुछ नज़र आ जाएगा, कितना प्लॉट है, कौन सा ज़मीन है, किसके नाम पे लिया हुआ है और कितना जगह है आपका, वो सारा डिटेल्स आपको नज़र आ जाएगा। तो यहाँ पर आने के बावजूद भी आपका एक बार में पेमेंट नहीं होता है। तो देखिए यहाँ हर साल जो होता है सात रुपया पैंतीस पैसा के आसपास कट रहा है। देखिए ये बार बार आने लगेगा आपको, ठीक है। तो फिर आपको पैनिक नहीं होना है। तो बार बार जब ये आ रहा है तो आपको वैसे ही करना है और बार बार आपको वहाँ तक जाके पहले पहुँचना है वहाँ पे। तो उसके बाद देखिए यहाँ पे देखिए मैं क्लिक करिएगा, उसके बाद फिर देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है बकाया देखिए। बकाया देखिए में जैसे आप क्लिक करिएगा, आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करिएगा तो देखिए आपको यहाँ पे टोटल जो है कितना साल से आपका बचा हुआ है, सात सात रुपया करके आपको जुड़ते हुए टोटल हो गया उनतीस रुपया चालीस पैसा जो आपको पे करने होगा। तो चलिए इसको ऑनलाइन कैसे पे किया किया जाता है ये मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए जैसे इस पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर देखिए लिखा ऑनलाइन भुगतान करें, आपको देखिएगा हरा कलर में दिख रहा है, इस जगह पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक कीजिएगा आपको यहाँ पर सारा इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा। आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, आपका यहाँ पे I agree पर क्लिक करके आपको इस तरह का ये आएगा, इसका स्क्रीनशॉट या फोटो क्लिक करके आप रख लीजिए, खाता को कलम में लिख के रख लीजिए ट्रांजैक्शन आईडी को, और उसको ओके करके यहाँ पे भुगतान करें में क्लिक करें। जैसे भुगतान करें में आप क्लिक करिएगा, आप थोड़ा सा वेट करिएगा तो फिर आपको इस तरह से ऑप्शन आएगा, आप दोबारा वहाँ पे I agree करिएगा और जैसे यहाँ I agree करके ओके कर दीजिएगा और फिर दोबारा ओके करके जैसे आप इस चीज़ को, सॉरी यहाँ पे देखिए I agree करिएगा, I agree करके ओके करना, जैसे I agree करके ओके करिएगा यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेगा, एक हो जाएगा गेस्ट और दूसरा हो गया ये आपका रजिस्टर लॉगिन। तो मैं गेस्ट लॉगिन पर क्लिक करके देखिए ये ऊपर में लिखा हुआ गेस्ट लॉगिन, उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आता है एसएमएस ऑथेंटिकेशन, उसको आप चुन लीजिएगा। उसके बाद आपका एक मोबाइल नंबर टाइप कीजिएगा जिसमें एक ओटीपी आएगा, ओटीपी को वेरीफाई कीजिएगा, उसके बाद आप प्रोसेस प्रोसीड पर क्लिक करिएगा। तो चलिए मैं गेट ओटीपी पर मैं क्लिक कर देता हूँ। चलिए मोबाइल में ओटीपी मेरा आ गया है। अब इस ओटीपी को मैं यहाँ पे टाइप कर लेता हूँ। चलिए मैं यहाँ पे ओटीपी को टाइप कर लेता हूँ क्योंकि ओटीपी यहाँ पे ज़रूरी है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे ओटीपी को टाइप कर लेता हूँ, तो देख लेता हूँ मेरा ओटीपी, और ये चलिए ओटीपी आ गया है और मैं ओटीपी को यहाँ पे टाइप कर लेता हूँ। जैसे आपका ओटीपी यहाँ पे टाइप हो जाएगा, आप प्रोसीड में क्लिक करिएगा। प्रोसीड में क्लिक करने के बाद थोड़ा देर आप वेट कीजिएगा। आपका वेट करने के बाद जैसे आप थोड़ा सा वेट कीजिएगा, इस तरह से आपको सारा डिटेल्स आपका नज़र आएगा। आप यहाँ पे आप ट्रांजेक्शन पर क्लिक कीजिएगा, ओके करके यहाँ पे पे रुपीस जो है उस पर क्लिक करके आपको इस तरह से एक पेज नज़र आ जाएगा। आप यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, एग्री करके आपको बस यहाँ पे प्रोसीड टू पे में क्लिक कर देना है। देखिए यहाँ पे प्रोसीड टू पे में क्लिक करके ओके कर दीजिए। तो बस एग्री करके प्रोसीड टू पे में क्लिक करने के बाद आपको इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा। आप UPI, debit card, internet banking, wallet कहीं से भी आप पे कर सकते हैं। तो चलिए मैं यूपीआई अपना आईडी डाल के यहाँ पर वेरीफाई कर लेता हूँ, क्योंकि आपका ये ऑप्शन है आपके पास है, तो आप किससे भी करना चाहो तो आप कर सकते हो। तो फिलहाल मैं यूपीआई आईडी डाल के यहाँ पे वेरीफाई कर लेता हूँ। चलिए मैं यूपीआई आईडी वेरीफाई हो गया। अब मैं पे में क्लिक करता हूँ और उसके बाद मैं अपने मोबाइल में कुछ सेकंड होल्ड करूँगा और उसके बाद मैं मोबाइल से यहाँ पे कर लेता हूँ। जैसे मैं अपने मोबाइल में पेमेंट को एक्सेप्ट कर लेता हूँ, उसके बाद आपका कुछ तरह इस तरह से स्क्रीन आपका होल्ड रहेगा और ऐसे ही आपका पे यहाँ पे ऑटोमेटिक हो जाएगा। तो चलिए मैं कुछ सेकंड आपका होल्ड कर लेता हूँ यहाँ पे। देखिए पेमेंट तो हो गया, लेकिन बट इस तरह का स्क्रीन मेरे को दिख रहा है, तो पैनिक ना होइए, आपको कुछ नहीं करना है, आप गो टू होम पर क्लिक कर दीजिए, ठीक है, क्योंकि ये आ, यहाँ का ये सब सारा सिस्टम गड़बड़ है। उसके बाद मैं दोबारा यहाँ पे मैं जाऊँगा, जैसे स्टेप में आपको गया था उसी स्टेप से मैं दोबारा वहाँ तक जाऊँगा, अपना ज़िला का नाम और फिर अपना जो एरिया है वो फिर हल्का चुन के अपना मौजा का नाम जो है वो चुन के फिर अपना खाता नंबर डाल के आप यहाँ पे जो कैप्चा कोड है उसको डाल के आप वेरीफाई कर लेना। जैसे आप वेरीफाई में क्लिक करके देखें में आपको क्लिक करना है, ये स्टेप बाय स्टेप है दोस्तों, इसको थोड़ा सा आपको ध्यान से देखना होगा। और जैसे आप यहाँ पे क्लिक करके आप देखे में क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे उसका नाम तो नज़र आ जाएगा, बट अभी यहाँ पे पेमेंट हुआ कि नहीं उसको हमको चेक करना है। तो मैं देखे में क्लिक करूँगा, जैसे मैं देखे में क्लिक करूँगा यहाँ पे तो देखिए नीचे में देखिए बकाया देखे पर आपको क्लिक करना है। ये देखिए इंपॉर्टेंट चीज़ है, बकाया देखे में क्लिक करिएगा तो देखिए यहाँ पे कोई बकाया नहीं है। तो यहाँ पे पिछला भुगतान देखे में अभी क्लिक करना है आपको, ठीक है। तो पिछला भुगतान देखे में जब क्लिक करिएगा, क्योंकि अभी तो मैं पेमेंट कर दिया हूँ, उसके बाद यहाँ पे ये ऑप्शन आपको दिखने दिखेगा। देखिए पिछली भुगतान की स्थिति, ये आपको यहाँ पे क्लिक करना है। देखिए यही इंपॉर्टेंट है, पेमेंट तो हो गया, उसके बाद यहाँ पे जो ट्रांजेक्शन I है ये मुझे अभी कहाँ से मिलेगा। ये जो आप पेमेंट किए हैं यहाँ पे देखिए आपको लिखा होगा इस जगह पे ट्रांजैक्शन आईडी, आप इसको यहाँ पे कॉपी करना है और कॉपी करके आपको उस जगह पे यहाँ पे पेस्ट करना है। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है। जैसे आप यहाँ पे कॉपी और पेस्ट करके यहाँ पे इसको वेरीफाई करिएगा, ये आपका वेरीफाई हो जाएगा। देखिए यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट चीज़ था जो आपको वेरीफाई करना होता है। बहुत लोग ये करते नहीं है, ऐसे छोड़ देते हैं, तो ये बहुत आपको प्रॉब्लम हो जाएगी। तो यहाँ पे देखिए भुगतान अभी वेरीफाई मेरा हो गया। अब हमको यहाँ पे इसको डाउनलोड करना है। तो चलिए मैं डाउनलोड करने सिखा देता हूँ कि वो डाउनलोड कैसे करना है। इस पर आपको आना है, इस पेज पर। देखिए जैसे इस पेज में आप आ जाइएगा, देखिए नीचे में आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल रहा है। देखिए ध्यान से देखिएगा, एक दो तीन करके सीरियल नंबर आपको दिख रहा है। और देखिए यहाँ पे आप ही उनतीस रुपये का पेमेंट किए हैं, आपको ये उनतीस रुपया जो है इस पर देखिए पर आपको क्लिक करना है। तो आपका जो लैंड का जो स्लिप है, जिस वो जो पेमेंट स्लिप है कि हाँ मैंने खजना काट लिया है, अपना जो ज़मीन का जो खजाना होता है वो खजना जो मैंने काट लिया। अब वो काटने के बाद इस तरह का आपको रहेगा, इसको आप यहाँ से प्रिंट करके सेव करके आप अपना रख लीजिए। उसके बाद कस्टमर को आप दे सकते हैं या अपने पास वो आप रख सकते हैं। बस इतना ही मेन मेन काम था आपका। तो वीडियो कैसी लगी, वीडियो पर लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।